नमस्कार Faridabad, मैं आपके साथ रितेश कुशवाहा। इस समय आपको बता दें भैंसरावली गांव में मौजूद हैं और एक युवक हैं जो कि अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो कामकाज के लिए जाते हैं, वहां से कामकाज कर कर सिक्योरिटी गार्ड का काम करते हैं अस्पताल में, और वहां से जब वो घर के लिए आते हैं तो उनके साथ जो है रात को मारपीट होती है, बाइक से लेकर हर चीज़ जो है छीनी जाती है, उनका पर्स से लेकर जितने भी ज़रूरत के कागज़ हैं जो उनके पास मौजूद होते हैं मौके पर छीना झपटी कर ली जाती है, लूट कर ली जाती है। और अब देख सकते हैं उनके चोटी भी लगी है। किन लोगों ने वारदात की, बाकी बातचीत करेंगे क्या हुआ था पूरा मामला। क्या नाम आपका?
सुबह सिंह।
सुबह जी, क्या हुआ था आपके साथ?
हाँ जी। वो खेड़ी पुल से जो रोड जा रहा है रेलवे क्रॉसिंग की तरफ, उसके नीचे फ्लाईओवर है, वहाँ पे मिले थे दो लड़के, दो तीन लड़के थे।
हम्म, हाँ, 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 हाँ।
उन्होंने वहाँ बिना कुछ कहे सुने
खेड़ी पुल या खेड़ी गांव?
खेड़ी खेड़ी गांव के पास रेलवे क्रॉसिंग पुल है उस पे, तो वहाँ वारदात हुई थी ये।
हम्म, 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 जी। हम्म,
वहाँ उन्होंने दो तीन लड़के थे, बिना कुछ मतलब के झगड़ा करते हैं वो हमेशा, दो तीन बार सुनने में आया है।
हम्म, हम्म,
और कल मेरे साथ भी हुआ था अठारह तारीख को।
हम्म।
तो उन्होंने,
कब की अठारह तारीख की कब की घटना है?
ये साढ़े दस ग्यारह बजे की बात है।
हाँ,
उन्होंने हाथी जो हाथ में थे, हाथ में वो लोहा डंडा जो भी थे सब लेके और बरसाना शुरू कर दिया है।
हाँ, हम्म,
मेरे कपड़े कमीज भी फाड़ दी है और मेरे जो पर्स और मोबाइल थे वो सब ले लिए हैं उन्होंने।
हम्म। तो क्या कोई रंजिश थी पहले, कभी आप जानते थे उनको?
ऐसा ऐसा कुछ नहीं है, मैं कभी नहीं जानता था उसे।
हम्म।
उन्होंने हमेशा ये लूटपाट का काम था।
लूटपाट का।
हाँ जी।
तो ये कैसे पता चला कि लूटपाट का काम करते हैं?
पहले भी सुना है कि दो तीन लड़कों को पहले भी लूटा गया था वहाँ, किसी मतलब के कोई वो नहीं है कि झगड़ा है क्या है, कुछ नहीं, वो ऐसे ही वारदात करते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। समझ सकते हैं Faridabad. क्या नाम था आपका?
किसका?
सुबह।
उनका उन हाँ जी, सुबह।
हाँ, सुबह नाम है इनका। और जब ये अपने डेली की दिनचर्या में जो ड्यूटी करने जाते हैं, वहाँ से ड्यूटी करके निकलते हैं, तो रात को 18 तारीख की बात बता दें आपको, रात को 18 तारीख की घटना है, जब ये अपने गांव भैंसरावली के लिए आते हैं तो बीच में जो है कुछ लोग मिलते हैं और इनके साथ लूटपाट करते हैं और इनके पर्स से लेकर हर चीज़ जो है, इनके जो भी इनके पास सामान होता है वो लूट लिया जाता है। इनसे डंडे से वगैरह से जो है इन पे मार लगाई है। फिर क्या शिकायत दी आपने पुलिस में?
पुलिस में यही शिकायत दी है कि हमारा जो उनसे फैसला कराया जाए और हमारे जो सामान है वो दिलाया जाए और उनको सजा दी जाए सख्त से सख्त कि ऐसा ना करे आगे से वो।
हम्म, हम्म, हम्म।
मतलब आप समझ सकते हैं कि ये चाहते हैं कि जो इनका पर्स जो है उन्होंने लूट लिया, जो पैसे इनके लूट लिए, फोन लूट लिया, तो वो पुलिस के द्वारा जो है इनको दिलाया जाए और उन पर सख्त से सख्त कार्रवाई। अभी कोई किसी को पकड़ा है या पुलिस बयान लेने के लिए आई है आपकी?
अभी नहीं आई है पुलिस, अभी नहीं आई है, अभी किसी को पकड़ा भी नहीं है और नहीं पुलिस आई है।
हैं? कोई हम्म। अभी तक कोई पुलिस भी नहीं आई। आज इक्कीस तारीख हो गई, अभी तक कोई पुलिस नहीं आई घर पे आपके?
नहीं जी,
आपसे संपर्क भी नहीं करा पुलिस ने?
अभी नहीं किया, अभी नहीं।
हैं? तो F I R F I R दर्ज हो गई आपकी?
एफ आर हो गई है।
हाँ, एफ I R दर्ज हो गई। बता दें bptp थाना क्षेत्र लगता है। बाकी इनके भाई हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बातचीत करेंगे। क्या नाम आपका?
भाई मेरा नाम संजय है।
संजय जी, आ, कैसे हुई थी वारदात ये?
ये मेरे छोटे भाई है।
जी।
ये ड्यूटी से रात को दस बजे वहाँ से छुट्टी करके नहीं अपने घर पे आ रहे थे।
हम्म।
खेड़ी गांव से जब निकलते हैं फतूपुरा की तरफ, वहाँ रेलवे क्रॉसिंग का पुल है।
हम्म। हम्म।
वहाँ इसने आकर के बाइक रोक करके अपना बाथरूम के लिए बाथरूम कर रहा था, तो वहाँ चार पांच अज्ञात लोग आते हैं और लाठी डंडे रॉड तेज़धार हथियार से उसको ऊपर वार किया है।
हम्म। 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 हम्म।
हमारा भाई बेहोश होकर के वहाँ गिर गया है।
हम्म।
इसका पर्स, मोबाइल, ये सारी चीज़ें लूट गए, इसे अधमरा करके छोड़ के भाग गए हैं।
हम्म।
मेरी प्रशासन से यही शिकायत है अब उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए। और वो आए दिन का काम है उनका, रोज़मर्रा का लूटपाट करना, मारपीट करना, झगड़े करना, ये करना।
तो नाम वगैरह पता चले क्या आपको?
हाँ, मैं गया था वहाँ पे, जा कर के मैंने पूछा था। <clears throat> उनका नाम अजय और विजय है, उनके पिताजी का नाम सुखबीर है।
तो कहाँ के रहने वाले हैं क्या?
वो खेड़ी गांव के रहने वाले हैं।
हम्म।
रेलवे क्रॉसिंग के बराबर में ही कॉलोनी में वो रहते हैं।
अच्छा, तो पुलिस अभी आई, आपसे बातचीत की आपने?
हाँ, ये है जो। नहीं, पुलिस हमारा भाई चौ अड़तालीस घंटे हॉस्पिटल में रहा, अड़तालीस घंटे तक इसे होश नहीं आया था।
हम्म। तो हो, पुलिस हॉस्पिटल में आई थी?
पुलिस दो बार आई है। हाँ, हॉस्पिटल में दो बार आई थी बयान लेने के लिए, तो हमारा भाई बयान देने की कंडीशन में ही नहीं था।
हम्म। हम्म।
अब हम इसे डिस्चार्ज करा के ले आए घर। अभी पुलिस वालों का फ़ोन आया था कि हम बयान लेने के लिए आएंगे, अभी तक आए नहीं है हमारे पास।
अभी तक आए नहीं।
हाँ,
तो अब क्या मांग है आपकी?
हमारी मांग यही है कि उनके खिलाफ तो सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए, कोर्ट के द्वारा, पुलिस के द्वारा।
हम्म। हम्म।
बाकी जो लूटपाट हुई है उसकी उन्हें सज़ा दिलवाई जाए। और दूसरी चीज़ क्या है, लूटपाट में जो सामान गया हमारा, पर्स है, इसका पर्स में आठ दस हज़ार रुपये, एटीएम कार्ड है, आईडी प्रूफ है, वो भी मिलने चाहिए।
हम्म। हम्म।
और इसका मोबाइल भी तभी से गायब है, आज तक भी फोन स्विच ऑफ है वो।
अभी तक।
हाँ,
तो इनके पास बाइक वगैरह थी उस समय?
बाइक थी इनके पास में, जिस बाइक पे आ रहे थे उस बाइक को लूटने की कोशिश की है।
हम्म।
वहाँ से ये तो अधमरा छोड़ के गिर गया था।
तो बाइक कहाँ मिली आपको?
बाइक हमें वहाँ से पौना किलोमीटर दूर मिली थी, रोड पर खड़ी हुई।
पौने किलोमीटर।
वो लेकर के गए हैं किसी कारण से या किसी वजह से, वो डर के मारे रोड के किनारे छोड़ करके भाग गए बाइक को।
हम्म। हम्म। रोड के किनारे।
हाँ, वहाँ पे हमें बाइक मिली थी।
मतलब बाकी जो इनके पास जो इनके पास उस समय सामान था वो सारा लूट लिया।
वह सारा लूट लिया है।
सारा लूट लिया।
हाँ,
समझ सकते हैं Faridabad कि ये जो है, तो ये क्या काम करते हैं?
ये सिक्योरिटी की नौकरी करते हैं।
सिक्योरिटी कहाँ पे?
ये बीके हॉस्पिटल में।
बीके हॉस्पिटल में जो है सिक्योरिटी की नौकरी करते हैं। और नाइट की शिफ्ट थी। नाइट की शिफ्ट में जो है घर बीके अस्पताल से अगर मैं मानूं तो कम से कम पंद्रह बीस पंद्रह किलोमीटर दूर है।
हाँ, चौदह पंद्रह किलोमीटर है।
पंद्रह किलोमीटर दूर है। और ऐसे में ये रात को जो घर आ रहे थे और ऐसे में कुछ अज्ञात युवक मिलते हैं और इनके ताबड़तोड़ इन पर हमला करते हैं। देख सकते हैं इनके चोटें भी लगी हुई हैं और जो भी उनके पास हथियार रहे होंगे, चाहे रॉड हो चाहे जो भी, हम तो ये तो जांच का विषय है, बाकी पुलिस जांच कर रही है। बस पुलिस से यही मांग है कि जो सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए और जो भी इनका सामान उन्होंने चुराया है, लूट लिया है, वो इनको दिलवाया जाए। ऐसी तमाम खबरों से आपको जोड़ेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।